आज हम class-11th physics के Unit 2 के कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को देखेंगे, जो कि यह पार्ट 6 है इस प्रकार के प्रश्नों का। और यदि आप इस प्रकार के प्रश्नों के और भी पार्ट के वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दें, मैं उन सभी पार्टों की वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम इस प्रश्न को देख लेते हैं। तो प्रश्न है, यदि सदिश ए प्लस सदिश बी का मोड बराबर सदिश ए माइनस सदिश बी का मोड हो तो सिद्ध कीजिए कि सदिश ए व सदिश बी एक दूसरे के लंबवत होंगे। तो सबसे पहले तो हमें सदिश ए व सदिश बी यदि परस्पर अर्थात एक दूसरे के लंबवत हैं तो उनकी शर्त मालूम होना चाहिए। तो उनकी शर्त होती है सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर जीरो होना चाहिए। तब हम कह सकते हैं कि सदिश ए व सदिश बी परस्पर अर्थात एक दूसरे के लंबवत हैं। तो हमें यही सिद्ध कर देना है इस प्रश्न में, तो यह प्रश्न सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए अब हम इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे दिया है सदिश ए प्लस सदिश बी का मोड बराबर सदिश ए माइनस सदिश बी का मोड। अब हम दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, तब यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए प्लस सदिश बी का मोड का स्क्वायर बराबर सदिश ए माइनस सदिश बी का मोड का स्क्वायर। तब हम इसको निम्न दो प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। एक हम सर्वसमीका लगाकर सॉल्व कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर एक सर्वसमीका होती है ए प्लस बी का होल स्क्वायर की, और एक सर्वसमीका होती है ए माइनस बी का होल स्क्वायर की। तो यदि हम इन दोनों सर्वसमीकाओं को लगा देंगे तो यह सॉल्व हो जाएगा। और हम इस प्रकार नहीं करेंगे इसको सॉल्व, हम दूसरी टाइप से करेंगे। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जब हम वर्ग करेंगे तब यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए प्लस सदिश बी एक कोष्टक में इंटू सदिश ए प्लस सदिश बी एक कोष्टक में। इसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए माइनस सदिश बी एक कोष्टक में इंटू सदिश ए माइनस सदिश बी एक कोष्टक में। तो चलिए अब हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं। तब यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए इंटू सदिश ए प्लस फिर यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए इंटू सदिश बी।
प्लस फिर यहाँ पर हो जाएगा सदिश बी इंटू सदिश ए, और चूंकि सदिश बी इंटू सदिश ए बराबर होता है सदिश ए इंटू सदिश बी, तो हमने यहाँ पर डायरेक्ट सदिश ए इंटू सदिश बी लिख दिया है, और यहाँ पर आ रहा था सदिश बी इंटू सदिश ए, और फिर यहाँ पर हो जाएगा आगे सदिश बी इंटू सदिश बी बराबर, इसी प्रकार यहाँ पर भी हो जाएगा सदिश ए इंटू सदिश ए माइनस सदिश ए इंटू सदिश बी, और फिर यहाँ पर हो जाएगा माइनस सदिश ए इंटू सदिश बी, क्योंकि सदिश बी इंटू सदिश ए बराबर होता है सदिश ए इंटू सदिश बी, और यहाँ पर सदिश बी इंटू सदिश ए आ रहा था, तो हमने डायरेक्ट यहाँ पर सदिश ए इंटू सदिश बी लिख दिया है, और यहाँ पर प्लस में आ जाएगा सदिश बी इंटू सदिश बी, क्योंकि यहाँ पर प्लस इसलिए आएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस है और यहाँ पर माइनस है, और जब यहाँ पर गुणा होगा तब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तब यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए इंटू सदिश ए बराबर यहाँ पर हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस, और यहाँ पर हो जाएगा टू सदिश ए इंटू सदिश बी प्लस, और यहाँ पर हो जाएगा बी का स्क्वायर बराबर, इसी प्रकार यहाँ पर हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस टू सदिश ए इंटू सदिश बी प्लस बी का स्क्वायर। तब यहाँ पर ए के स्क्वायर से ए का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और बी के स्क्वायर से बी का स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पर बचेगा केवल टू सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर माइनस टू सदिश ए इंटू सदिश बी। तो जब यह इस साइड आएगा तब यह हो जाएगा आगे टू सदिश ए इंटू सदिश बी प्लस टू सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर जीरो। तब यह हो जाएगा चार सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर जीरो। तो यहाँ पर अगला स्टेप हो जाएगा सदिश ए, जो कि यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, मैंने डायरेक्ट कर दिया है, बराबर जीरो बटे चार। तब यहाँ पर आ जाता जीरो। तो यहाँ पर हो जाएगा सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर जीरो। और हमें यही सिद्ध करना था, क्योंकि हम जानते हैं कि यदि दो सदिश, सदिश ए व सदिश बी परस्पर लंबवत हैं, अर्थात एक दूसरे के लंबवत हैं, तो यहाँ पर सदिश ए इंटू सदिश बी बराबर जीरो होना चाहिए, जो कि यहाँ पर है। अतः हम कह सकते हैं कि सदिश ए व सदिश बी परस्पर लंबवत हैं।